Hey guys welcome back in new video guys कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ।
तो आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वही जो Physical Pharmaceutics B Pharm 3rd sem में चल रही थी। तो इसके हम देखिए फोर्थ यूनिट तक पूरा कंप्लीट करा चुके हैं। सारे लेक्चर्स को आप देख लेना और playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं आपकी जो लास्ट यूनिट बची हुई है pH buffer and isotonic solution, जो कि काफ़ी छोटी यूनिट है, इसको हम तीन लेक्चर्स में पूरा कवर कर देंगे, तीन या मैक्सिमम चार, आपको बहुत ही जल्दी वो लेक्चर मिल जाएंगे। तो ये पहला लेक्चर होने वाला है। तो इस वीडियो में हम जो कवर करने वाले हैं टॉपिक देखिए वो है Sorensen's pH scale and pH determination method, जो कि दो मेथड है, electrometric method and calorimetric method. यानी कि पीएच क्या होता है, pH scale क्या होता है और फिर पीएच को हम कैसे डिटरमाइन करते हैं, वो दोनों अपने मेथड बताने हैं। तो इसको हम देखने वाले हैं। बाकी देखिए जो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं हम अपलोड कर चुके हैं, आपके एग्जाम आ ही गए हैं, तो उसकी playlist का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से उनको देख लेना, शॉर्ट एंड लॉन्ग भी। बाकी ये क्वेश्चन किस तरीके से आता है Sorensen's pH scale, तो ये टू मार्क्स में और सेवन मार्क्स में देखिए आया था कि एक्सप्लेन द टर्म पीएच, इस तरीके से आ जाता है। एंड इसके अलावा देखिए यहाँ पे ऐसे ही पूछा गया है कि डिफाइन Sorensen's pH scale, ये टू मार्क्स में है। और एक बार सेवन मार्क्स में यहाँ पे आता है elaborate the electrometric and calorimetric pH determination method, दोनों मेथड यहाँ पे पूछे गए हैं। तो देखते हैं बारी बारी से। बाकी ये जो कॉन्सेप्ट है आपको पता ही होंगे, आपने पढ़े ही होंगे पीएच वगैरह, आइसोटोनिक सॉल्यूशन या बफर सॉल्यूशन, बस हमने यहाँ पे रिवाइज ही करना है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं पीएच के बारे में। तो देखिए पीएच की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो वो होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, यानी कि हाइड्रोजन की पावर या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, मतलब कोई भी सॉल्यूशन है उसमें कितनी कंसंट्रेशन है हाइड्रोजन आयन की, तो वही पता करता है पीएच। सिंपली पीएच बोले तो ये डिटरमाइन करता है कितने हाइड्रोजन आयन है किसी भी सॉल्यूशन में। इसकी सपोज करो ये आपके पास सॉल्यूशन है, तो इसमें जितने भी हाइड्रोजन आयन है वो पता करने के लिए हम पीएच का यूज़ करते हैं। और यही जो pH scale जो होता है इसी के बेस पे हम पता कर लेते हैं कि हमारा जो सॉल्यूशन है वो एसिडिक है या बेसिक है। आपको मालूम ही होगा कि अगर हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है तो वो हमारा सॉल्यूशन एसिडिक होता है, और वहीं अगर हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन कम होती है वो सॉल्यूशन हमारा बेसिक होता है। तो सिंपली स्टार्टिंग में आपने लिखना है ऐसे कि देखिए pH is a numerical scale that is use to indicate acidity और बेसिसिटी ऑफ एनी सॉल्यूशन। किसी भी सॉल्यूशन की एसिडिटी और बेसिसिटी को पता करने के लिए हम पीएच का यूज करते हैं। और इसके बाद देखिए हम बात करें तो ये जो पीएच का जो कॉन्सेप्ट है, सबसे पहले एक डेनिश केमिस्ट थे, डेनिश जो है एक हमारे देश का नेम है, तो वहाँ के साइंटिस्ट जो थे सोरेनसन, उन्होंने 1909 में सबसे पहले पीएच का कॉन्सेप्ट समझाया था कि आप किसी भी सॉल्यूशन की एसिडिटी या बेसिसिटी को पता कर सकते हैं हाइड्रोजन कंसंट्रेशन के बेसिस पे या बोले तो पीएच के बेसिस पे। तो यहाँ पे उनके अकॉर्डिंग जो डेफिनेशन यहाँ पे दी गई है वो है कि pH is the negative logarithm of hydrogen ion concentration in a given solution, कि कोई भी सॉल्यूशन है उसमें हाइड्रोजन आयन का जितना भी अमाउंट है, जितनी भी कंसंट्रेशन है, उसका आप नेगेटिव लॉगरिथम निकाल दो तो वहाँ पे आपकी पीएच वैल्यू निकल जाएगी।
अब क्वेश्चन बनता है कि आखिर लॉग टेन या तो नेगेटिव लॉगरिथम होता क्या है या ज़रूरत क्यों पड़ी इसको लगाने की। देखिए अगर हम सिंपली अगर हम जैसे एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ, सपोज करिए जैसे कि हम वाटर की बात करते हैं तो वाटर का पीएच आपको मालूम ही होगा सेवन होता है। तो एक्चुअली में हमारा जो पीएच है वो क्या पता कर रहा है, वो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को ही तो पता कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे फुल फॉर्म में ही लिखा है पावर ऑफ हाइड्रोजन, मतलब कितने हाइड्रोजन प्रेजेंट है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन वाटर का जो यहाँ पे जो मतलब कि पीएच होता है वो सेवन होता है। तो इसका मतलब क्या है कि उसमें सेवन हाइड्रोजन होते हैं? नहीं, यहाँ पे देखिए कॉन्सेप्ट आपने क्लियर करना है, वही लॉगरिथम का यूज़ करके ही आपको क्लियर होगा कि जब देखिए हमारा जो वाटर जो होता है वो जो है डिसोसिएट होता है H प्लस आयन में और O H minus, O H minus ion में। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन आयन और O H, O H minus जो आयन है, तो यहाँ पे इनकी एक्चुअल अगर हम कंसंट्रेशन की बात करें तो वो होती है टेन टू की power minus seven and ten to की पावर माइनस सेवन, दोनों बराबर बराबर ही होते हैं। ठीक है, अब देखिए सिंपली अगर हम ऐसा ही बोलें कि हमारा जो वाटर होता है उसमें जो है टेन टू की power minus seven hydrogen ion होते हैं, तो ये थोड़ा समझने में दिक्कत होती है, मतलब क्लियर नहीं हो पाता कि एक्चुअली में कितने वहाँ पे हाइड्रोजन है। तो इसी को सॉल्व करने के लिए उन्होंने नेगेटिव लॉगरिथम या बोले तो लॉग का यूज़ किया था। तो यहाँ पे सिंपली अगर हम इस फॉर्मूले में रखें कि P H equals to minus log ten और यहाँ पे एच प्लस आयन कंसंट्रेशन, तो यहाँ पे सिंपली यहीं पे हमने फिल करना है माइनस लॉग टेन और यहाँ पे कितना है टेन टू की power minus seven hydrogen ion की कंसंट्रेशन किसमें, वाटर में। अब सिंपली इसको सॉल्व करते हैं। आपने देखिए थोड़ा मैथमेटिक्स का एक कॉन्सेप्ट है कि जब भी यहाँ पे कोई पावर में वैल्यू होती है इसको हम इस तरीके से इस तरफ मल्टीप्लीकेशन में लिख सकते हैं। तो minus seven into minus log ten to की पावर टेन, तो यहाँ पे ये इतनी वैल्यू आती है और ये जो माइनस माइनस है यहाँ पे जो है प्लस हो जाएगा, प्लस सेवन, और ये जो लॉग लॉग टेन की पावर जो टेन होती है उसकी वैल्यू होती है हमारी वन। ये आप बिल्कुल समझ लीजिए, ये मतलब फिक्स कॉन्सेप्ट है मैथ का कि लॉग टेन की पावर टेन की वैल्यू होती है वन, तो इसमें मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो वही सेवन आएगा। तो इस तरीके से पीएच जो है सेवन निकल के आता है किसका, वाटर का। लेकिन अगर हम लॉगरिथम का यूज़ नहीं करते तो हमको इस तरीके से बोलना पड़ता है कि जो वाटर का जो पीएच है वो ten to power minus seven होता है। तो इसी को क्लियर करने के लिए उन्होंने सिंपली लॉगरिथम का यूज़ किया। ठीक है, तो आप क्लियर हो गया होगा कि डेफिनेशन में क्यों यूज़ किया गया है लॉगरिथम। इसके बाद देखिए आपने सिंपली इस क्वेश्चन में लिखते जाना है कि जो pH स्केल जो होता है Sorensen pH scale, उसमें जीरो से लेकर फोर्टीन तक नंबर्स होते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, वैसे तो आपको मालूम होगा ही कि यहाँ पे देखिए जीरो से फोर्टीन तक यहाँ पे नंबर होते हैं इस स्केल में, और जीरो से सिक्स तक ये हमारा एसिडिक कहलाता है। बोले तो जितनी कम पीएच वैल्यू होगी वहाँ पे हाइड्रोजन आयन उतने ही ज़्यादा होंगे, एंड सेवन पे न्यूट्रल होता है, एंड आठ से फोर्टीन तक ही जो होता है हमारा वो बेसिक कहलाता है। तो सिंपल सी वही बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं, आपको ये मालूम ही होगा। तो आपने यही लिखना है कि the solution which have high hydrogen ion concentration so have low pH, जिसमें ज़्यादा हाइड्रोजन आयन होंगे उसका पीएच कम होगा और वो हमारा एसिडिक कहलाएगा। वहीं दूसरी तरफ जिसमें जो हाइड्रोजन आयन है वो, वो कम से कम होंगे तो उसका जो पीएच है वो उतना ही ज़्यादा होगा और वो हमारा बेसिक कहलाएगा। तो ये वही बातें लिखी हुई हैं एंड आपने इस तरीके से यहाँ पे आगे लिख देना होगा इस स्केल को बनाने के बाद कि जीरो से लेकर सेवन तक हमारा एसिडिक होता है और सेवन पे हमारा न्यूट्रल होता है पीएच, और सेवन से फोर्टीन, फोर्टीन तक लेके हमारे बेसिक होता है। तो ये हमारी सिंपल सी बात है। अब इसके बाद देखिए बात करते हैं जो भी हमने कवर करा है वो कवर करा है Sorensen's pH scale की, Sorensen's का pH scale है क्या और या बोले तो, अ, पीएच को डिफाइन कीजिए, वो सारा हमने क्लियर किया है। अब बात करते हैं pH डिटर्मिनेशन कि हम पीएच को कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं। तो उसके दो मेथड है, electrometric method and calorimetric method. तो ये थोड़े लॉन्ग में देखने हमने, तो वही जो मेथड है देखिए यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं। तो ये दो तरीके होते हैं, एक इलेक्ट्रोमेट्रिक एंड Calorimetric, और Calorimetric में भी दो होते हैं, वही pH paper and वही स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। तो हम बारी बारी से हर एक को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं जो मेथड है वो है electrometric method. तो देखिए सिंपली आपने देखिए वर्ड को ब्रेक करना है, आपको मतलब समझ में आ जाएगा। Electro plus metric, electro means होता है इलेक्ट्रिसिटी या बोले तो पोटेंशियल, एंड दूसरा है मैट्रिक, मैट्रिक बोलते हैं मेजरमेंट, यानी कि इसमें जो पीएच का जो मेजरमेंट किया जाता है, जो पीएच जो पता लगाया जाता है वो पोटेंशियल को या बोले तो इलेक्ट्रिसिटी को मेजर करके पता लगाया जाता है। मतलब कि आपका यहाँ पे एक सॉल्यूशन होगा जिसका भी हमने पीएच पता करना है, तो उसमें हम कुछ ऐसी चीज़ या बोले तो इलेक्ट्रोड वगैरह, यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड डालेंगे और उन इलेक्ट्रोड के बीच में हम देखेंगे कि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कितनी डेवलप हो रही है। और देखिए जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयन होंगे उतनी ही ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होगी और उतना ही ज़्यादा उसका पीएच होगा। तो सिंपली देखिए वर्ड से जो इसका नेम है उससे आप ये समझो कि एक ऐसा मेथड है जिसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके या उसको ही मेज़र करके हम पीएच को पता करेंगे। तो ये पूरा एक इसका इंस्ट्रूमेंट वगैरह होगा, उसका आपने पूरा, अ, कंस्ट्रक्शन वगैरह वर्किंग वगैरह आपने लिखनी होगी, ठीक है। तो वही लिखा है कि in this method pH is determined by measuring electricity या बोले तो पोटेंशियल। अब बात करते हैं इसका प्रिंसिपल की। तो देखिए प्रिंसिपल यही है, देखिए हमने पीएच को डिटरमाइन करना है, अगर हम डायरेक्टली बोलें तो हमने हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को पता करना है, और जैसे कि नेम से अभी हमने समझा कि हम इलेक्ट्रिसिटी को मेजर करके पता कर रहे हैं। तो इसका प्रिंसिपल क्या हो गया कि the basic principle of pH measurement is the determination of hydrogen ion concentration by measuring potential difference between standard hydrogen electrode and reference electrode. कि यहाँ पे हम जो हमारा पोटेंशियल जो होता है उसको हम पता लगाते हैं, और पोटेंशियल किसके बीच में पता लगाते हैं, दो इलेक्ट्रोड, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाई कि दो इलेक्ट्रोड होंगे, एक हमारा ग्लास इलेक्ट्रोड होगा और दूसरा हमारा रेफरेंस इलेक्ट्रोड होगा। तो इसके बीच में जो पोटेंशियल डेवलप होगा, जब तो इलेक्ट्रिसिटी जो डेवलप होगी उसी को हम मेजर कर लेंगे, किसके, किससे, एक हमारा वोल्ट मीटर लगा होता है, तो पीएच मीटर लगा होता है, एंड then उससे हमारी हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन हम डिटेक्ट करके पीएच हमारा जो है एक स्क्रीन पे शो हो जाएगा। तो यही कहलाता है हमारा इसका प्रिंसिपल। आप, आपको समझ आ गया होगा। तो सिंपली लिखा हुआ है, आपने ऐसे ही लिखना है, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन या बोले तो जो इसके पार्ट्स जो होते हैं, मतलब जो हमारा इक्विपमेंट है या एपरेटस है, तो इसमें चार पार्ट्स होते हैं। एक होता है वोल्ट मीटर, यानी कि जिसको हम पोटेंशियोमीटर भी बोलते हैं, जो एक्चुअली में इलेक्ट्रिसिटी या बोले तो पोटेंशियल को मेजर करेगा।
दूसरा होता है ग्लास इलेक्ट्रोड। ग्लास इलेक्ट्रोड जिसका एग्जांपल है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, इसका हम यूज़ करते हैं। एक सेकंड होता है हमारा रेफरेंस इलेक्ट्रोड, जो कि एग्जांपल है कैलोमल इलेक्ट्रोड हम यूज़ करते हैं। एंड चौथा पार्ट होता है इसका वो है टेम्परेचर मेंटेनिंग डिवाइस। इसमें एक और चीज़ एक्स्ट्रा यूज़ की जाती है जिसको हम थर्मो कंपेंसेटर बोलते हैं। मतलब जब हम इस सॉल्यूशन का पीएच हम पता करेंगे तो उसका जो टेम्परेचर है वो चेंज नहीं होना चाहिए, बिकॉज टेम्परेचर की कम या फिर ज़्यादा होने से पीएच का जो मतलब कि जो वैल्यू आएगी उसमें डिफेक्ट देखा जा सकता है। तो इस वजह से हम एक एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे थर्मो कंपेंसेटर का यूज़ करते हैं, जैसे कि पीएच का जो टेम्परेचर वो मेंटेन रह सके। तो बारी बारी से देखिए इन चारों पार्ट्स के बारे में आपने लिखना है। देखिए मैं आपको समझा दूं कि यहाँ पे आपका सॉल्यूशन है जिसका आपने पीएच वगैरह पता करना है, और यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड हैं। ये जो है आपका हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, यानी कि ग्लास इलेक्ट्रोड आप बोल सकते हैं, दूसरा नेम है इसका। और यहाँ पे देखिए सेकंड जो आपको नजर आ रहा है वो आपका रेफरेंस इलेक्ट्रोड होता है, जो एज ए रेफरेंस यूज किया जाता है पीएच को डिटरमाइन करने में। एंड इनके बीच में एक आपको ये मीटर सा नज़र आ रहा है, इसको हम वोल्ट मीटर बोलते हैं, जो एक्चुअली में यही इलेक्ट्रिसिटी को या बोले तो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करेगा इन दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में। एंड यहाँ पे ये जो आपको दूसरा नज़र आ रहा है तीसरा, ये टेम्परेचर मेंटेनर होता है, बोले तो थर्मो कंपेंसेटर होता है, जो कि इस सॉल्यूशन की पूरा जो भी है उसके टेम्परेचर को मेंटेन करके रखेगा, एक ही बना के रखेगा कांस्टेंट। एंड यहाँ पे देखिए जब वोल्ट मीटर के पास जो रीडिंग आएगी या बोले तो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा, वही जो रीडिंग है एम्पलीफायर के पास जाएगी और ये थोड़ा और एम्पलीफाई करेगा, बोले तो उस रीडिंग को और अच्छे तरीके से दिखाएगा, मतलब क्लियर करेगा कि कितना है एक्चुअली में पीएच। एंड देन वही जो रीडिंग आपकी यहाँ पर डिस्प्ले पे नजर आएगी। तो आपने इस तरीके से सारा कुछ दिखाना होगा, यही आपने डायग्राम बना देना है। ठीक है, बात करते हैं यही जो चारों पार्ट है इनके बारे में आपने बस लिख देना है कि इनका क्या काम है। तो देखिए सबसे पहला वोल्ट मीटर यही होता है जो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है, किसके बीच में, ग्लास इलेक्ट्रोड के बीच में और रेफरेंस इलेक्ट्रोड के बीच में। तो समझ आ गया आपको। यहाँ पे सेकंड देखिए वो है आपका ग्लास इलेक्ट्रोड। तो ये जो है आपका थिन ग्लास मेम्ब्रेन से बना होता है, जो कि नेम मेरा ग्लास इलेक्ट्रोड। और इसका जो बॉटम होता है वो थोड़ा राउंड टाइप होता है, और इसमें जो है एक बफर सॉल्यूशन भरा होता है ऑलरेडी। वो किसका भरा होता है, वो होता है एच सी एल का। तो वही लिखा है कि its bottom consist constant pH buffer solution of H C L, it allows migration of H plus ion. मतलब यहाँ पे जो है ये जो उसका गिलास होता है बहुत ही पतला होता है, और यहाँ से हाइड्रोजन आयन इस सॉल्यूशन से और इस सॉल्यूशन के अंदर बाहर वो जा सकते हैं। अगर देखिए इस सॉल्यूशन में ज़्यादा हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन होगी तो वो इसके अंदर अंदर जाएंगे, अगर इसमें ज़्यादा होगी तो वो बाहर आएंगे। तो इसी की वजह से जब हाइड्रोजन आयन कम या ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पे क्या है एक डिफरेंस जनरेट हो जाता है पोटेंशियल के बीच में, और वही जो है यहाँ पे वोल्ट मीटर में मेजर किया जाएगा। एंड यहाँ पे एक हमारा रेफरेंस इलेक्ट्रोड, रेफरेंस भी हम कंपेयर करते हैं कि आखिर कितना यहाँ पे हाइड्रोजन आयन माइग्रेट हो रहे हैं हमारे ग्लास इलेक्ट्रोड में। तो ये जो है देखिए मोस्टली कैलोमल इलेक्ट्रोड यहाँ पे यूज़ किया जाता है as a reference electrode, and it consist mercury and mercurous chloride paste with platinum wire. इसमें प्लेटिनम की वायर होती है और मर्करी और मर्क्यूरस क्लोराइड उसका यहाँ पे पेस्ट भरा होता है।
This surrounded by K C L solution, potassium chloride के सॉल्यूशन से भरा होता है। तो ये जो है इसकी कंस्ट्रक्शन है, मतलब इसके अंदर के जो मटेरियल है वो बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं। एंड चौथा यहाँ पे वो है थर्मो कंपनसेटर, जो मैंने नेम बता ही दिया कि थर्म, थर्मल या बोले तो जो टेम्परेचर जो होता है उसको मेंटेन करके रखता है पूरे एक्सपेरिमेंट के दौरान, या बोले तो जितनी देर में हमारा पीएच मेजर होता है। तो ये हो गया इसके चारों पार्ट की क्या है एपरेटस और उसकी कंस्ट्रक्शन वगैरह। अब बात करते हैं कि वर्किंग ये कैसे काम करता है। तो यहाँ पे चारों जो छः सात इसके स्टेप हैं वो बारी बारी से आपने फॉलो करनी होती है। यहाँ पे देखिए सबसे पहला पॉइंट देखिए वो है before use rinse the electrode and dry with soft paper. कि सबसे पहले जो भी आपका जो इक्विपमेंट है ना उसमें जो इलेक्ट्रोड है आप उनको धो लीजिए और उसके बाद सॉफ्ट जो आपका पेपर होता है उससे आपको ड्राई भी कर लेना है। And second calibrate instrument with standard buffer solution. उसके बाद आपको इसका कैलिब्रेशन करना है कि मतलब हमारा जो इक्विपमेंट है ये जो ये पीएच मीटर जो है वो सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। And after calibration dip the electrode into the sample whose pH has to be measured. और उसके बाद यही जो आपके इलेक्ट्रोड है या बोले तो जो पीएच मीटर है उसको आपने डुबो देना है जिस सॉल्यूशन को आपको, जिस सॉल्यूशन का आपने पीएच को मेजर करना है, जैसे कि ये यहाँ पे डूबे हुए हैं। And then stir the sample for homogeneity. मतलब इसके बाद ये जो सॉल्यूशन है उसको आपने घुमा भी देना है कि मतलब ऐसा नहीं कि कहीं पे कुछ चीज़ें बैठी पड़ी हो नीचे कुछ नहीं हो, तो ये आपने अच्छी तरीके से स्टर इसको कर देना है। एंड नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या करना है, after that potential will generate between glass and reference electrode due to migration of hydrogen ion. और उसके बाद में क्या होगा, पोटेंशियल यहाँ पे जनरेट होगा क्योंकि यहाँ पे जो है हाइड्रोजन आयन होंगे इस सॉल्यूशन में भी हैं और यहाँ पर भी हैं, तो उनका माइग्रेशन होगा। मतलब यहाँ पे ज़्यादा कंसंट्रेशन है हाइड्रोजन की या फिर यहाँ पे, अगर यहाँ पे ज़्यादा होगी तो इस तरफ जाएंगे, अगर यहाँ पे कम होगी तो वो इस तरफ आएंगे। तो मतलब यहाँ पे जब उनका माइग्रेशन होता है तो उसकी वजह से वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी डेवलप हो जाती है, थोड़ा वहाँ पे पोटेंशियल में डिफरेंस आ जाता है। और वही जो पोटेंशियल का जो डिफरेंस है वो वोल्ट मीटर के द्वारा मेजर कर लिया जाता है और यही जो वैल्यू है हमारी एम्पलीफायर के पास जाएगी और वो हमारे डिस्प्ले पर शो हो जाएगी। तो वही लास्ट में लिखा है कि this potential difference measured by pH, this, this potential difference measured and pH calculated and showed on display. ठीक है, तो ये जो मेथड है ये हमारा है electrometric method की इलेक्ट्रिसिटी के बेस पे हम यहाँ पे पता करते हैं। अब जो सेकंड जो मेथड है जो कि हम डेली लाइफ में यूज़ करते रहते हैं, मतलब लैब वगैरह की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे है देखिए वर्ड को ब्रेक करते हैं कलरी प्लस मैट्रिक। कलरी में बोले तो कलर एंड मैट्रिक बोले तो मेजरमेंट, की ऐसा ऐसा तरीका, ऐसा ऐसा मेथड कि जिसमें जो पीएच जो होता है वो कलर को मेजर करके पता किया जाता है। तो यहाँ पे वही लिखा है कि in this method pH is determined on the basis of colour produced. ठीक है, प्रिंसिपल क्या हुआ कि the principle involve in the comparison of colour of the test solution with the standard solution of definite volume. कि इसमें जो भी हमारा सॉल्यूशन जो होता है जिसका हमने पीएच डिटरमाइन करना है तो उसका जो भी कलर नज़र आ रहा है तो उसको हम स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से कंपेयर करेंगे, या फिर जो हमारे स्टैंडर्ड जो हमारे मतलब कि दिए होते हैं पीएच मीटर में जो आपने कलर वगैरह देखे होंगे स्टैंडर्ड, तो उससे हम कंपेयर करते हैं। तो ये जो है इसका प्रिंसिपल है। तो इसके दो मेथड होते हैं, एक है पीएच पेपर या बोले तो इसको calorimetric paper method भी बोलते हैं। एंड दूसरा by comparing with standard solution. तो पहले देखते हैं पीएच पेपर, तो ये तो आपने किया भी होगा कि जो पीएच पेपर जो आते हैं तो सिंपली वो पीएच पेपर जो होता है उस सॉल्यूशन में हमने डुबोना होता है जिसका भी पीएच डिटरमाइन करना है। तो लिखा है कि for Daily Burk pH of solution determined by pH paper, and in this method pH paper is dipped in the solution whose pH has to be determined. Then paper will show some colour and this produce colour is matched और कंपेयर्ड विद स्टैंडर्ड कलर। जिसके मैंने यहाँ पे दिखा रखा है कि आपका सॉल्यूशन है जिसका आपने पीएच को डिटरमाइन करना है, तो आपने एक पीएच पेपर लिया और उसमें डुबो दिया। अब जिसकी यहाँ पे कलर नजर आ रहा है, अब इसी कलर को आप स्टैंडर्ड जो वहाँ पे कलर लगे होते हैं, मतलब पीएच पेपर का जो सेट होता है उसी में कई कलर लगे होते हैं, अब उससे मैच करना है कि किससे मैच कर रहा है, एंड जिससे भी मैच करेगा उसका जो पीएच है सॉल्यूशन का उतना ही होगा, ठीक है। एंड यहाँ पे लास्ट में छोटा सा और आपने लिखना है दूसरे मेथड के बारे में, वो है by comparing with standard solution. देखिए यहाँ पे जो हम कंपेयर कर रहे हैं वो एकदम स्टैंडर्ड हमारा कलर मतलब सेट लगा होता है पीएच पेपर के साथ में ही जो आता है पूरा सिस्टम, तो उससे हम मैच करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है हमने स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को बनाना होता है। लिखा है कि in this method standard solution prepared with known pH value. मतलब सपोज करिए कि आपने कोई एक सॉल्यूशन बनाया, ये एक सॉल्यूशन बनाया और इसका जो कलर है ना वो हमारा रेड आ रहा है, है ना, और इसका आपको पीएच भी फिर पता चल जाएगा कि उसका जो पीएच है वो दो है, रेड कलर है, इसका दो पीएच है। तो आपके पास जो अदर सैंपल अब इससे ही कंपेयर करेंगे। तो आप देखिए अगर हमने किसी दूसरे सॉल्यूशन का पीएच डिटरमाइन करना है, तो सपोज ये जो सॉल्यूशन है उसका पीएच डिटरमाइन करना है, तो इसका जो कलर है इस स्टैंडर्ड से ही कंपेयर किया जाएगा वहाँ पे। लेकिन पीएच जो पेपर था उसमें जो हम किससे कंपेयर कर रहे थे, एक हमारा मतलब कलर लगे होते हैं जो हमारा सेट आता है पीएच पेपर के साथ में, उससे हम कंपेयर करते थे। लेकिन यहाँ पे हमने स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को बनाना होता है, फिर उन्हीं से कंपेयर करना होता है सैंपल को, जो, जो भी सैंपल जिसका हमने पीएच को डिटरमाइन करना है। तो ये थोड़ा बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है। तो सिंपली आपने इस तरीके से यहाँ पे लिखना होता है और ये इतना काफ़ी इनफ है, सेवन मार्क्स में क्वेश्चन बनता है और काफ़ी ये लेंथी यहाँ पे हो भी गया है। तो यही आपको पहला क्वेश्चन या बोले तो पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे कि क्या है पीएच और उसका Sorensen pH scale and उसको आप कैसे डिटरमाइन करोगे इन दोनों तरीके से। तो ये मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट में हम buffer solution, buffer equation, buffer capacity वगैरह के बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं उसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.